गाइस यहाँ पर ब्राउज़र को ओपन करना और Python को डाउनलोड करके उसे इंस्टॉल कर लेते हैं। Python डाउनलोड, इसे आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। ये Python का लेटेस्ट वर्जन है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो Python डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर और ट्वेंटी सिक्स एम बी की होती है, हो भी चुकी है, इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक, अच्छा एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, पहले इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करने से पहले ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है। Use admin privilege when install py dot exe, ठीक है। इस पर चेक कर देना आपको, इस पर भी चेक कर देना। Add python dot A X C to path, अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो मैनुअली जाकर आपको चेक करना, इसका पाथ जो है वो आपको सेट करना पड़ेगा, बट ये कर दोगे तो इसका पाथ आपको सेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इंस्टॉल पर क्लिक कर देना। ऐसे इंस्टॉल पर क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी, बहुत ही कम टाइम हो जाएगी, एक से डेढ़ मिनट लगेगा। मैं थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। इंस्टॉल हो चुकी है, ठीक है। क्लोज पर क्लिक कर देंगे और आप, आपको चेक कर लेना है, ठीक है। टर्मिनल ओपन करना है और यहाँ पर Python को चेक कर लेना है, Python हाइफन हाइफन वर्जन, ठीक है। यहाँ पर हमने लेटेस्ट Python को इंस्टॉल कर लिया। पिप भी इसके साथ इंस्टॉल मिलती है, ठीक है। पिप इसकी Python की पैकेज मैनेजर होती है, जो भी पैकेज हम इंस्टॉल करते हैं वो पिप की हेल्प से ही करते हैं। तो इस तरीके से आप Python को इंस्टॉल कर सकते हो अपने विंडो पर, ठीक है। और इसका यूज़ कर सकते हो। देखो पिप अगर यहाँ पर आप करोगे ना Python, तो आपको इस तरीके से कुछ मिल जाएगा, आई I D L भी मिल जाएगी। यहाँ पर आप इसकी शेल होती है डायरेक्ट, इसकी आप कोडिंग कर सकते हो, ठीक है। ये इस तरीके से ओपन हो जाएगी, I D इसे I D L E बोलते हैं। न्यू फाइल कर दोगे आप और यहाँ पर एक Python की फाइल लिख सकते हो, बट कोडिंग मत करना क्योंकि ज़्यादा इस आप विजुअल स्टूडियो कोड का यूज़ करना, इसमें इतनी फास्ट कोडिंग नहीं कर पाओगे उसमें, ठीक है। हर चीज़ आपको लिखनी पड़ेगी, फाइल मैनेजमेंट भी अच्छा इसका नहीं होता, ठीक है। हेलो Python इस तरीके से कर देंगे। तो अब इसको सेव कर देंगे फाइल को, मैंने सेव कर देता हूँ, जो कि मैं डेस्कटॉप पर ही कर देता हूँ, डेस्कटॉप, ठीक है। डेस्कटॉप पर जाके यहाँ पर टेस्ट डॉट पाई नाम से आपको डॉट पाई ज़रूर लगाना है, ठीक है। इस तरीके से सेव हो जाएगी। यहाँ से रन पे क्लिक कर दोगे तो रन हो जाएगी हेलो Python. बट इसका यूज़ मत करना क्योंकि आप विजुअल स्टूडियो कोड का यूज़ करो जिसमें आप बहुत फास्ट कोडिंग कर पाओगे। तो इस तरीके से आप Python को इंस्टॉल कर सकते हो अपनी विंडो पर।